पूर्वांचल गौरव brijbhushan singh जिंदाबाद, पूर्वांचल गौरव जिंदाबाद, यूपी टाइगर brijbhushan singh जिंदाबाद जिंदाबाद।
kaiserganj lok sabha seat यूपी की उन दो लोकसभा सीटों में से एक है जिस पर अभी तक सस्पेंस बरकरार है, क्योंकि बीजेपी ने इस सीट पर अपने पत्ते अभी तक नहीं खोले हैं। हालांकि खुद को दावेदार मान रहे मौजूदा बीजेपी सांसद brijbhushan sharan singh टिकट के सवाल पर संभल संभल कर बयान दे रहे हैं।
लेकिन हम तो प्रबल दावेदार हैं, हम प्रबल दावेदार हैं, तो हम तो 99.9 तक लड़ेंगे। अभी एक दशमलव बाकी रहेगा।
brijbhushan sharan singh कह रहे हैं कि वो kaiserganj seat के प्रबल दावेदार हैं। 99.99% तक चांसेस उन्हीं के चुनाव लड़ने के हैं। सिर्फ 1% में ही खेला हो सकता है। इतना ही नहीं, सांसद जी ने ये तक खुलासा कर दिया कि बीजेपी कितनी तारीख तक इस सीट पर टिकट का ऐलान करेगी।
अब देखिए 27, 28, 29 और 3 के पहले तो हो ही जाएगा। तो हमारा अनुमान है कि 27 भी हो सकता है, 28 हो सकता है, 29 हो सकता है। अब 3 के पहले तो होना ही है, तो हम अपनी योजना बनाकर चल रहे हैं।
बृजभूषण शरण के मुताबिक 27, 28 और 29 अप्रैल के अंदर kaiserganj seat की घोषणा हो जाएगी। साथ ही वो अपनी जीत को लेकर पूरी तरह आश्वस्त दिखे। बोले, अगर एक घंटे पहले भी बीजेपी उम्मीदवार को टिकट मिलेगा तो वो यहां से जीत कर ही जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी मुतमैन है एकदम। kaiserganj को मानती है कि भारतीय जनता पार्टी की सीट है। एक घंटा पहले भी टिकट देंगे तो वहां के मतदाता भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जिताकर भेज देंगे। वो निश्चिंत है, उन्होंने जोड़ रखा है kaiserganj मोदी जी के पास। kaiserganj के लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, अचानक मिलेगी।
बता दें कि brijbhushan sharan singh क्षेत्र में लगातार बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर रहे हैं और मीडिया से टिकट को लेकर दावे। खैर, देखना यह होगा कि बृजभूषण के नाम पर बीजेपी कब सस्पेंस खत्म करती है। साथ ही kaiserganj के लोगों को क्या खुशखबरी मिलती है।